चलो आज बनाते हैं हम लोग समर स्पेशल ब्रेकफास्ट जो बहुत ज़्यादा इंस्टेंट बनेगी और इतनी गर्मी में तो सुबह सुबह जाके किचन में बहुत ज़्यादा देर तक खड़ा होने का भी मन नहीं करता, तो लगता है कि क्या ऐसा इंस्टेंट बनाए जो पेट भी भर जाए और हेल्दी भी हो। तो मैंने ये पोहे का बनाया है जो बच्चों और बड़ों को तो बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो आप ज़रूर इसे ट्राई करना और मुझे बताना, बहुत ज़्यादा स्पॉन्जी और बहुत ज़्यादा हेल्दी बनने वाली है। तो मैंने सबसे पहले आधा कप सूजी लिया, तो आप मोटी सूजी या बारीक सूजी कोई भी यूज़ कर सकते हो। फिर मैंने इसमें वन फोर्थ कप दही ऐड किया। सब चीज़ को मिक्स करके हम दही और सूजी को सोख होने के लिए रख देंगे, दस मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए रखेंगे। उसके बाद फिर अब हम लोग चिवड़ा या चूड़ा या पोहा जो आप बोलो आप ले लेना। एक कप मैंने पोहा लिया, उसके बाद फिर मैंने इसमें एक कप के अप्रॉक्स मैंने इसमें पानी ऐड किया। उसके बाद फिर इसे अच्छी तरीके से वॉश कर लेंगे और पानी को बिल्कुल अलग कर लेंगे। उसके बाद फिर हम लोग इसे स्ट्रेनर में अच्छी तरीके से छान लेंगे और इसे थोड़ा देर रख देंगे, थोड़ा ये फूल जाएगी तब तक पोहे। उसके बाद फिर हम लोग तब तक चटनी बना लेंगे। तो चटनी के लिए मैंने चने दाल को अच्छी तरीके से सौटे कर लिया। वन फोर्थ कप मैंने चना दाल ऐड किया था। फिर मैंने सूखी नारियल ऐड किया, धनिया पत्ता ऐड किया, उसके बाद फिर हरी मिर्च और जो हमने सौटे किया था ना चने दाल को, उसमें मैंने थोड़ा सा पानी ऐड करके सोक कर लिया था, मैंने वो ऐड किया। उसके बाद फिर मैंने इसमें आधा नींबू ऐड किया और उसके बाद फिर मैंने इसमें एक छोटे चम्मच नमक ऐड किया। उसके बाद फिर मैंने इसमें दो छोटे चम्मच पानी ऐड किया और सब चीज़ को हम लोग अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लेंगे। ये चटनी एकदम दो मिनट में रेडी हो जाती है कि अगर आपके पास सूखी नारियल नहीं है तो जो डेसिकेटेड नारियल का पाउडर होता है ना, आप उससे भी बना सकते हो, बहुत ज़्यादा इंस्टेंट बनती है। वो हम लोग इसमें तड़का लगा लेंगे। तड़के के लिए मैंने एक छोटी चम्मच सरसों का तेल लिया, राई लिया, उसके बाद फिर मैंने दो लाल मिर्च ली, उसके बाद फिर इसे थोड़ा तड़का लगा लिया। तो ये देखो जो हमारी चटनी एकदम इंस्टेंट रेडी और बहुत ही बढ़िया लगती है खाने में। उसके बाद फिर हमारा सूजी भी अच्छी तरीके से सेट हो चुका था। अब उसके बाद फिर हम लोग इसमें जो हमने पोहे को सेट होने के लिए रखा था ना, वो भी अच्छे तरीके से प्रॉपर देखो सोक हो चुका है, हम लोग उसमें वो ऐड कर लेंगे। उसके बाद फिर मैंने इसमें एक छोटी चम्मच कलौंजी ऐड किया। उसके बाद फिर मैंने इसमें एक छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स ऐड किया और उसके बाद फिर मैंने इसमें एक छोटी चम्मच बारीक कटा हुआ हरी मिर्च ऐड किया। उसके बाद फिर मैंने इसमें एक छोटी चम्मच नमक ऐड किया और उसके बाद फिर मैंने इसमें बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता ऐड किया। इसे एकदम अच्छी तरीके से हाथों से मैश करते हुए ना इसे एकदम एक नीट एंड क्लीन डो के फॉर्म में एकदम ले आएंगे। तो ये देखो एकदम अच्छी तरीके से मैंने इसे मैश कर लिया। उसके बाद फिर इसे एकदम हल्के हाथों से ना छोटे-छोटे टिक्कियाँ बना लेंगे। तो बिल्कुल इसी तरह आपको बना लेना है। तो ये देखो एकदम इंस्टेंट कैसे रेडी हो चुका है ना, बहुत ही आसान तरीक़ों से ये बनता है और बहुत ही ईज़िली बन जाता है और बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो अब हम लोग इसे स्टीम करेंगे। तो स्टीम के लिए मैंने एक पैन में पानी को गर्म होने के लिए रख दिया। उसके बाद फिर उसमें वायर्ड स्टैंड को मैंने प्लेस किया। फिर मैंने एक प्लेट लिया, उसमें मैं रिफाइंड ऑयल से मैं अच्छी तरीके से पहले उसे ग्रीस कर लूँगी। उसके बाद फिर जो भी हमने बनाया है ना ये जो पोहा का टिक्की है, उसके बाद फिर हम लोग इसे अच्छी तरीके से प्लेस करके इसमें स्टीम कर लेंगे। तो स्टीम के लिए इसे मीडियम फ्लेम पे आपको रखना है और उसके बाद फिर 10 से 15 मिनट में अच्छी तरीके से स्टीम हो चुका था। ये देखो एकदम प्रॉपर अच्छी तरीके से स्टीम हो चुका है। आप चाहो तो आप इसे ऐसे भी खा सकते हो या फिर आप इसमें तड़का भी लगा सकते हो। तो मैंने थोड़ा सा रिफाइन ऑयल लिया, उसमें मैंने राई डाली, सफ़ेद वाली तिल डाली है और उसके बाद फिर मैंने थोड़ा सा इसमें करी का पत्ता ऐड किया है। आप इसे अगर तड़का लगाओगे ना तो ये और ज़्यादा इसका टेस्ट इन्हेंस होगा और और ज़्यादा बढ़िया लगेगा खाने में। आप चाहो तो इसे ऐसे ही भी खा सकते हो, अगर चाहो तो बच्चों को ऐसे ही सर्व कर सकते हो। अब उसके बाद फिर टेस्ट को और ज़्यादा इन्हेंस करने के लिए दो मिनट के लिए पहले हम लोग इसे सौटे कर लेंगे, थोड़ा सा टॉस कर लेना है। उसके बाद इसमें थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर और उसके बाद फिर हम लोग इसमें थोड़ा सा चिली फ्लेक्स भी ऐड करेंगे, एक छोटी चम्मच थोड़ा सा नमक भी हम लोग ऐड कर लेंगे और सब चीज़ को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। ऊपर से गार्निशिंग के लिए धनिया पत्ता भी ऐड कर लेंगे। दो मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पे थोड़ा सा टॉस करेंगे और ये देखो जो हमारा इंस्टेंट ब्रेकफास्ट है वो रेडी है, एकदम हेल्दी। अब बच्चों को लंच में भी ये दे सकते हो। देखो कितना स्पॉन्जी बना और कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है ना। तो आप ज़रूर इसे ट्राई करना। ये समर में तो बहुत ज़्यादा बनने वाला रेसिपी है, बहुत आसान तरीके से ही बनेगा। और मुझे बताना आपको रेसिपी कैसी लगी। तो जल्दी से लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब।